गरीब भावी ने बनाई पांच नंद के लिए शाधी का जोड़ा अरे सुनीता तु मेरे घर जी नमस्ते अपढणा जी आपसे एक बड़ा ही जरूरी काम था दरसल आज मेरी दोनों ननद रेखा और आशा को लड़के वाले देखने आ रहे हैं आपने जो कुछ दिन पहले वो बनार सी साड़ी खरीदी थी न वो दोनों साड़ी चाहिएं थी ऐसा कहते हुए उस गरीब भावी के शब्दों में एक बड़ी लाचारी साफ दिख रही थी तबी अपना पल्ला छुडाते हुए अपढणा ने कहा अरे तू मुझसे मेरी साड़ी हक से मांग तो ऐसे रही है जैसे खरीद कर दियो माफ करना मगर मैं अपनी साड़ीया नहीं दे सकती बड़ी महंगी हैं पूरे लाक रुपे की हैं तेरी गरीब ननत के आउकात नहीं इतनी महंगी साड़ी पहनने की अपढणा का अपनी गरीब ननत के लिए ऐसा कहना सुनीता के मन में काटो की तरह चुपता है अगर आपको साड़ी नहीं देनी तो मत दीजे मगर मेरी ननत के लिए ये सब मत कहिए इतना ही बुरा लग रहा है तो जाकर अपने पैसों का खरीदना कहां से खरीदेगी पैसे भी तो नहीं है उपर से पाँच-पाँच ननत के लिए खरीदना है सुनीता आखों में आशू लेकर जाने लगती है तबी गमंड से फूलती अपढणा उसे ताना मारती है अरे सुनती तो जा इस जनम में तुझसे नहीं होगी एक साथ पाँच-पाँच ननत की शादी एक काम कर ये कटोरा ले और द्वार-द्वार जाकर भीक मांग करके कर देना शादी ये कहते हुए एक कटोरा सुनीता के आगे वो फेकती है सुनीता रोते हुए घर आती है अपनी गरीब भावी को इस तरह से फूट फूट कर रोते देख पांचो ननद का दिल निकलाता है तबी रेखा और आशा वही फटी साड़ी सुनीता के पास लाती है मेरी प्यारी भावी आप तो खुद एक दर्जी हैं आप इस साड़ी को बना दीजे हाँ भावी क्योंकि हमें बिलकुल गवारा नहीं कि आप हम पांचो के लिए हमारी भावी किसी के आगे हाथ पहलाएं ये कहानी है गरीब दर्जी सुनीता की जिसकी पांच ननद आशा, रेखा, किरन, प्रिया, अनु है श्रवन से सुनीता की शादी को बारा साल हो गए हैं जब सुनीता शादी करके आई थी तो रेखा और आशा थोड़ी होशियार थी मगर अनु, किरन और प्रिया बहुत छोटी, जिनोंने कुछ दिन पहले अपनी मा को खोया था इसलिए श्रवन ने पांचो के लिए शादी की और सुनीता ने भी अपनी पांचो ननद को बेटी माल लिया और उनका तन ढखने और थोड़ी खोशी देने के लिए घर में दरजी का काम शुरू कर दिया थोड़ी देर में साड़ी ठीक करके सुनीता अपनी दोनों ननद आशा और रेखा को तयार कर देती है पर लड़के वाले नहीं आते क्या हुआ जी लड़के वाले अभी तक आए क्यों नहीं ये लोग नहीं आएंगे सुनीता पर क्यों जी क्योंकि उनको किसी गरीब घर की बेटी नहीं बलकि मालदार पार्टी चाहिए जो मोटा दहिस दे सके कहते हुए श्रवन के मन में बसा अपनी पांचो गरी बेहनों की शादी ना हुपाने का दुख आसू बन कर गिरने लगा पर सुनीता ने हिम्मत नहीं हारी और कहा जी तुम देखना मेरी पांचो ननत को भगवान बहुत अच्छा अच्छा घर दुआर देंगे सुनीता दिन रात कपड़े सी थी ताकि पांचो की शादी अच्छे घर में हो जाए वह भूके प्यासे वरत करके बस यही मांगती कि उनकी शादी हो जाए एक दिन वह मंदिर की सफाई कर रही थी तभी एक गाड़ी में से पूजा की थाली लिए शारदा नाम की अमीर औरत उतरी और तभी थाली में से एक फूल गिरा जिसे उठाने के लिए शारदा नीचे जुकी तो सुनीता ने कहा मा जी ये फूल जमीन पर गिर गए हैं इसे भगवान पर मत चड़ाईएगा क्योंकि ये खंड़े थो गए सुनीता की बाद शारदा के मन को भागई पंडी जी वो जो सीड़ी साफ कर रही है वो कौन है अरे बड़ी गरीब औरत है शारदा जी पाँच पाँच नंद है बिहाने को विचारी की ये तब उनी के लिए कर रही है रोज मंदिर साफ करती है और भगवान से बस यही मांगती है कि नंद की शादी हो जाए भगवान जाने कब जा कर सुनेंगे अगले दिन शारदा सुनीता का घर ढूंडते हुए अपने बेटों का रिष्टा लेकर आती है मा जी आज मुझ गरीब भावी की तपस्या जैसे सफल हो गई मेरी नंद को इतना अच्छा घर मिलेगा सोचा नहीं था ये तो आपका बड़पन है जो आप मेरे घर से रिष्टा जोड रही है मेरी गरीब नंद बड़ी भागो वाली है बेटी जिसके पास तुम जितनी प्यार करने वाली भावी हो उसकी नंद गरीब कैसे हो सकती है बस अब तुम शादी की तैयारी करो अच्छा अब इजाज़त तो ऐसे ही दिन गुजरते और शादी का दिन पास आने लगता है तभी एक कस्टमर उसे शादी का जोड़ा सीने को दे कर जाती है जिससे सुनीता सी रही थी तभी लहंगा देख कर अनू कहती है अरे वा भावी ये ब्राइडल लहंगा तो बड़ा ही सुन्दर है मेरा भी पहनने का मन कर रहा है थोड़े दिन ठहर जानो फिर तो भावी हम पाँचो को शादी का जोड़ा दलाएंगी ही ये सुनकर गरीब सुनीता का हाथ से लाई मशीन से एकदम से रुक जाता है तभी आशा ने कहा केरन बिना सोचे समझे कुछ भी मत बोला करो अरे जानती भी हो ब्राइडल लहंगा कितना महंगा आता है भावी हम पाँचो के लिए इतना महंगा लहंगा कहां से लाएंगी तभी प्रिया दुख जताते हुए कहती है तो क्या हमारी शादी का जोड़ा नहीं आएगा आशा दीदी बच्पन से ही सपना देखा था कि मेरी शादी महंगे से ब्राइडल लहंगे में होगी हम इतने गरीब क्यों है अपनी ननद प्रिया के आशु देख कर गरीब दर्जी सुनीता का मन भराता है और कुछ सोच कर वह लहंगे सीने बैठ जाती है मैं गरीब दर्जी भावी अपनी पांच ननद को शादी का जोड़ा जरू दिलाओंगे चाहे मुझे कितनी भी मेहनद क्यों न करनी पड़े इसी सोच को थामे हुए सुनीता पैसे जोडने में लग जाती है आट, नो, दस बस दस हजार दिन रात मेहनद करने के बाद भी मेरे पास बस ये दस हजार रुपए ही जोड़े है उनी दस हजार को लेकर सुनीता शादी का जोड़ा खरीदने बाजार आती है जहां एक दुकान के बाहर बहुती सुन्दर लहंगे शोपीस में लगा देखकर वह दुकान में आती है भाई सहब, मुझे कोई सुन्दर सा शादी का जोड़ा दिखाए मेरी ननत की शादी है दुकान दार उसे महंगे से महंगा लहंगा दिखाता है देखे बहन जी, यह हमारी दुकान में इस साल शादी के जोड़े में सबसे जादा रिमांड रही है यह लहंगा आपको बस एक लाख रुपे में पड़ जाएगा एक लाख? इतना दाम तो मैं नहीं दे पाऊंगी ऐसा कीजिए आप मुझे थोड़ा सस्ता सा शादी का जोड़ा दिखाएए कोई डेड़ दो हजार तक मुझे पाँच जोड़े चाहिए यह सुनकर दुकानदार सुनीता की कपड़ों को देखने लगता है और उसे ज़ाड़ कर बोलता है चलने का लिया से लेंगा खरीदने की आउकात नहीं होती और इतनी महंगी दुकान में घुसाते हैं बाग यह से बाई साहब आप धक्का क्यों दे रहे हैं मैं जा रही हूँ जा जैसा लेंगा तो ढून रही है न वो किसी फुटपाद पर बेच रहा होगा कोई कोई सेकंड हेंड चादी का जोड़ा होगा बरे बाजार उस गरीब दर्जी भावी की बहुत बेज़ती होती है गुजरते दिन के साथ शादी की तैयारी शुरू हो जाती है मगर आज तक भी सुनीता अपनी पांचो ननद के लिए शादी का जोड़ा नहीं ला पाती तब ही एक रोज जब बाजार आती है तो वहाँ उसे लहंगे बनाने का कपड़ा बिकते दिखता है मैं इन कपड़ों से अपनी ननद के लिए शादी का जोड़ा बना सकती हूँ सुनीता लहंगे के लिए महंगा मकमल का कपड़ा गोटा मोती लेस खरीद लाती है और रात भर लगा कर शादी से दो दिन पहले वह अपनी नींद गवाँ कर अपनी पांचो उननद के लिए शादी का जोड़ा सकती है और शादी का दिन भी आ जाता है तब ही पांचो उसे अपनी महंदी दिखाती है भाबी देखो कैसी लगी है हमारी महंदी? अरे वा, महंदी का रंग तो बहुत ही गाढ़ा चड़ा है वैसे मेरे पास तुम पांचो को देने के लिए एक तौफा है कैसा तौफो भाबी दिखाए ना? हाँ भाबी दिखाए ना? सुनीता पांचो को उनकी शादी का जोड़ा देती है तो वो बहुत खुशोती है कैसा लगा तौफारी गरीब भाबी का तौफा? ओ एहम जी भाबी ये ब्राइडल लेंगा कितना ओसम है हाँ भाबी ये ब्राइडल लेंगा वाकई बहुत प्यारा और खुबसूरत है तबी आशा ने रोते हुए कहा भाबी ये शादी का जोड़ा बनाने में आपने पूरी रात लगा दी खुद सोई भी नहीं अगर मैं सो जाती तो ये शादी का जोड़ा कैसे बनता और मैं अपनी प्यारी प्यारी सी पाचो ननत के चहरे पर ये जो खुशी है ये कैसे देखती चलो अब तयार हो जाओ पाचो शादी का जोड़ा पहन कर तयार हो जाती हैं जिसमें वो बहुत ही खुबसूरत दुलहन लगती हैं भाबी कैसी लग रही हैं हम? बहुत ही खुबसूरत लग रही हो भगवान करे तुम पांचो की ये मुस्कुराहट बनी रहे सुनीता अपनी पांचो ननद को मंडप में ले आती है जहां सभी की नजर उन जोडों पर गड़ी होती है इस तरह से एक गरीब भाबी अपनी पांचो ननद की जोडे में बिदाई करती है